दुलहन की दम घुटने से हत्या करने वाला पती जेल में गिरफतार ग्रिहनी का गला घोटने के आरोप में पती गिरफतार हैरान कर देने वाली घटना घोला थाने के रूप या नगर में हुई मृत्यक की पहचान निशा साव के रूप में हुई है उम्र 20 साल गला घोट कर मारने के आरोप ने पुलिस ने विनोध को अरेस्ट किया है स्थानिय सूत्रों के मुताबिक निशा की शादी टीटागड के रहने वाले विनोध सौ से पिछले साल 30 नवेंबर को हुई थी छे माँ पूर्व विनोध निशा घोला रूपिया नगर में किराया पर रह रहे थे सोमवार की रात विनोध ने निशा की माँ को फोन किया और उसने कहा कि उनकी बेटी नहीं मिल रही है उसका मुबाइल फोन भी बंद है खबर मिलते ही निशा के घर के लोगों ने आकर दर्वाजा बंद देखा पुलिस ने मौके पर आकर ताला तोड़ा तो देखा कि निशा का शव किचन में एक कोने में पड़ा हुआ है गर्दन पर चोट के निशान और हाथ पर चोट के निशान है पुलिस ने रात में निशा का शव बरामत किया पुलिस ने मृत्यक के परिवार द्वारा लगाए गए आरोपो के आधार पर विनोद साव को गिरफतार किया मृत्यक के परिवार ने घटना के आरोपित को कड़ी से कड़ी सजा देने की मांग की है ब्यूरो रिपोर्ट आमको नियूज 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 अपना अपनी की होन अपनी की होन